प्रश्न दो, भुजाओं चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर वाले एक त्रिभुज की rachna कीजिए और फिर इसके समरूप एक अन्य त्रिभुज की rachna कीजिए जिसकी भुजाएँ दिए हुए त्रिभुज की संगत भुजाओं की दो बटा तीन गुना हो। यहाँ हम rachna के चरण को समझते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, पहले चरण में हम एक रेखाखंड खींचते हैं BC बराबर छः सेंटीमीटर। हमने क्या किया, एक रेखाखंड खींची जिसकी लंबाई BC है, जो रेखाखंड BC है और लंबाई उसकी 6 सेंटीमीटर के बराबर है। अब हम B को केंद्र मानकर 5 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक चाप काटते हैं। हमने क्या किया, B को केंद्र मानकर 5 सेंटीमीटर का एक चाप काटा। तीसरे चरण में हम C को केंद्र मानकर 4 सेंटीमीटर के बराबर त्रिज्या लेकर पहले चाप को A बिंदुओं पर काटते हुए एक चाप लगाते हैं। अर्थात इस चरण में हमने A बिंदु को प्राप्त कर लिया। हमने C बिंदु को केंद्र मानकर 4 सेंटीमीटर के बराबर त्रिज्या लेकर पहले चाप को A पर काटते हुए एक चाप लगाया। चौथे चरण में हम AB और AC को मिलाकर त्रिभुज ABC का निर्माण कर लेते हैं और इस प्रकार हमने त्रिभुज ABC को प्राप्त किया। अब पांचवें चरण में हम BC के नीचे एक न्यून कोण बनाते हैं CBX। हमने एक न्यून कोण बनाया CBX नीचे की ओर। छठे चरण में हम क्या करते हैं, हम BX के अनुदिश बिंदु, तीन बिंदु लेते हैं B1, B2 और B3। ये बिंदु इस प्रकार हैं कि BB1 बराबर B1 B2 बराबर B2 B3 है। हमने इस चरण में क्या किया, यहां हमने BX के अनुदिश तीन बिंदु लिए B1 B2 B3, इस प्रकार अंकित किए हैं कि BB1 का मान B1 B2 के बराबर है और बराबर B2 B3 है। अब हम सातवें चरण में B3 को C से मिला देते हैं। हमने क्या किया, B3 को C बिंदु से मिला दिया। आठवें चरण में हम B2 से B2D समांतर खींचते हैं B3C के। हमने यहां B2D समांतर खींची, समांतर रेखा खींची है B3C के और इस प्रकार हमने BC पर बिंदु D प्राप्त कर लिया है। तो इस प्रकार हमने BC पर एक बिंदु प्राप्त कर लिया D। अब हम नवें चरण में D से AC के समांतर ED रेखा खींचते हैं। हमने यहाँ इस चरण में क्या किया, D बिंदु से AC के समांतर ED रेखा खींची जो BA को A बिंदु पर मिलती है, अर्थात हमने E बिंदु पर मिलती है, अर्थात हमने BA पर E बिंदु प्राप्त कर लिया है। तो इस प्रकार हमें अब देखते हैं कि हमने त्रिभुज EBD, EBD प्राप्त किया है, जो कि हमारा अभिष्ट त्रिभुज है, जिसकी भुजाएं त्रिभुज ABC की भुजाओं की दो बटा तीन गुनी है। हमने हमारा अभिष्ट त्रिभुज कौन सा है? हमारा अभिष्ट त्रिभुज EBD है, जिसकी भुजाएं दिए गए त्रिभुज ABC की भुजाओं की दो बटा तीन गुनी है। अब हम अपने उत्तर का औचित्य समझते हैं, हम अपने उत्तर की व्याख्या समझते हैं। यहां हम देखते हैं कि DE समांतर है CA के। हमारी rachna से DE समांतर है CA के, इसलिए त्रिभुज ABC समरूप है त्रिभुज EBD के। तो भुजाएं समानुपात में होंगी, तो भुजाएं समानुपात में होंगी, अर्थात EB बटा AB बराबर DE बटा CA बराबर BD बटा BC होगा, जो कि दो बटा तीन के बराबर है, क्योंकि हम rachna से देखते हैं कि BD अनुपात BC दो बटा तीन के बराबर है। अतः हमें जो नया त्रिभुज EBD प्राप्त हुआ है उसकी भुजाएं त्रिभुज ABC की संगत भुजाओं की दो बटे तीन गुने के बराबर हैं। अर्थात जो हमने नया त्रिभुज EBD प्राप्त किया है उसकी भुजाएं त्रिभुज ABC की भुजाओं की दो बटा तीन के तीन गुने के बराबर हैं।